डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है 20 अक्टूबर 2021 बुधवार यानी कि वेडनेसडे के दैनिक राशिफल के बारे में। आपकी सुविधा के लिए यह राशिफल एक दिन पहले दिया जाता है। 20 अक्टूबर को और शुभ कैसे बना सकें, इसके लिए क्या उपाय करना है, यह आपको वीडियो के अंत में मिल जाएगा। तो शुरुआत करते हैं 20 अक्टूबर 2021 के दैनिक राशिफल का Mesh Rashi के साथ। Mesh Rashi के लिए आज का दिन अच्छा दिख रहा है, बहुत ज़्यादा अच्छा हो सकता है अगर आज आपने अपने अहम पर यानी कि अपने ईगो पर कंट्रोल कर लिया तो। बहुत ज़्यादा चांसेस है आज आपको कुछ ऐसे लोग मिल सकते हैं जो बहुत अथॉरिटेटिव पोजीशंस पे हों, पावरफुल पोजीशंस पे हों। अगर आपने उनको अपने ईगो को कंट्रोल करके अप्रोच किया तो बहुत हद तक संभव है कि आपके उनसे कुछ बहुत अच्छे संबंध स्थापित हो जाएं जो आगे चलकर आपके प्रोफेशनल और पर्सनल दोनों ही लाइफ में मदद करेंगे। तो इस हिसाब से अच्छा दिन दिख रहा है। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं अच्छा दिन है आज का, पूर्णता का दिन है। अगर पिछले कुछ दिनों से आपके कार्य क्षेत्र में, वर्क प्लेस पे कुछ कमी आ रही थी, कुछ काम नहीं बन रहे थे, आप एफर्ट्स लगा रहे थे लेकिन रिज़ल्ट अच्छा नहीं मिल रहा था, तो आज वह जो विघ्न है, वह ऑब्स्टेकल्स दूर होते हुए दिख रहे हैं। अगर फैशन इंडस्ट्री से रिलेटेड कुछ भी काम करते हैं तो आज कोई बहुत अच्छी खबर मिल सकती है। जो लोग बिजनेस करते हैं पूरी अथॉरिटी में रहेंगे, एग्रेशन नहीं कहूँगा लेकिन अथॉरिटी आपकी पूरी रहेगी अपने बिजनेस में। मैच्योरिटी से कोई भी डिसीजन लेंगे और काफ़ी फ्लेक्सिबल भी रहेंगे, मैच्योर भी रहेंगे लेकिन साथ साथ फ्लेक्सिबल भी रहेंगे। बहुत अच्छा दिन दिख रहा है बिजनेस का, इसका फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। आज अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत अच्छा दिन है। मेंटल कंपैटिबिलिटी, इमोशनल कंपैटिबिलिटी अपने पार्टनर के साथ बहुत अच्छी रहेगी। पिछले दो तीन दिनों में अगर कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी तो आज कम्युनिकेशन क्लियर होने के कारण वह मिसअंडरस्टैंडिंग दूर होती हुई दिख रही है। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। अपनी बुद्धिमत्ता का पूर्ण तरह से प्रयोग करेंगे। अपनी नॉलेज जो भी अब तक आपने अर्जित करी है उसका भी प्रयोग करेंगे और कुछ अच्छा हासिल कर सकेंगे। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। हेल्थ के हिसाब से नींद से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, या तो नींद लेट आएगी या बीच बीच में टूट जाएगी। साथ ही में सर दर्द हो सकता है आपको दिन के बीच के टाइम में, अचानक से हो सकता है। लकी नंबर है आपका तीन, लकी कलर है आपका डार्क ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है 75%। अब चलते हैं टॉरस यानी कि वृषभ राशि की तरफ। आज आपसे ये कहूँगा कि अपनी दिनचर्या को प्रायोरिटाइज कीजिए, मतलब कि ये देखिए कि आपकी ज़िंदगी में आज और आने वाले कुछ दिनों में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है। सबकी ज़िंदगी अलग होती है, हो सकता है आपकी ज़िंदगी में करियर सबसे इम्पोर्टेंट हो, किसी की ज़िंदगी में स्टडी हो, किसी की ज़िंदगी में हेल्थ हो। तो जो आपको लग रहा है एनालाइज कीजिए कि आने वाले कुछ दिनों में और आज किस चीज़ को सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस देनी चाहिए, क्या चीज़ सबसे महत्वपूर्ण है, उस हिसाब से अपनी दिनचर्या को प्रायोरिटी दीजिए। जो सबसे इम्पोर्टेंट है उसको सबसे ज़्यादा समय दीजिए। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं अच्छा दिन दिख रहा है। यूजुअली ऐसा होता है जो लोग जॉब करते हैं वो मेजॉरिटी कह रहा हूँ मैं, वो लोग सिर्फ पैसे कमाने के लिए ही यूजुअली जॉब करते हैं। बहुत ही कम लोग हैं जो अपनी जॉब के साथ खुश होते हैं। लेकिन आज ऐसा मौका हो सकता है कि आप अपने वर्क प्लेस पर कुछ ऐसा करें जिससे आपको जॉब सेटिस्फेक्शन भी मिले, जो आपको इमोशनली थोड़ा खुश कर देगा। ऐसा कुछ आपके साथ हो सकता है। तो जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए अच्छा दिन दिख रहा है। बिजनेस के हिसाब से भी आज का दिन काफ़ी अच्छा दिख रहा है। पिछले कुछ टाइम से यदि किसी डील को लेकर, किसी कॉन्ट्रैक्ट को लेकर बहुत प्रयास कर रहे थे तो आज उससे रिलेटेड कोई अच्छी न्यूज़ मिल सकती है। कुछ पॉजिटिव चेंज भी मुझे आपके बिजनेस में आज आता हुआ दिख रहा है। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। जो लोग मैरिड हैं, लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में हैं, उनसे ये कहूँगा कि आज के दिन को छोटी-छोटी खुशियाँ ढूंढने में निकाल दें। कभी-कभी साथ में बैठकर किया हुआ डिनर भी एक पूरे ट्रिप से अच्छा जा सकता है। तो आज का दिन वैसा ही आपके लिए हो सकता है। छोटी-छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढने की कोशिश कीजिए। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है। पूरा कॉन्फिडेंस रहेगा आपको अपने ऊपर, अपने स्किल्स पर, अपनी नॉलेज पर, अपनी पढ़ाई पर, जिसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट आपकी स्टडी पर भी पड़ेगा। हेल्थ के हिसाब से बहुत अच्छा दिन दिख रहा है।
अपनी हेल्थ पर आज फोकस करेंगे। हो सकता है कुछ निर्णय भी लें कि कैसे अपनी हेल्थ को और अच्छा कर पाएँ। शुभ अंक है आपका चार, शुभ कलर है मैजेंटा, भाग्य प्रतिशत है 72%। अब चलते हैं मिथुन यानी कि जेमिनाई राशि की तरफ। अगर पिछले कुछ दिनों से अपने आप को अकेला महसूस कर रहे थे, आपको ये लग रहा था कि आपका कोई साथ नहीं देगा या नहीं देता, कोई भी आपकी हेल्प नहीं कर रहा पिछले कुछ दिनों से, तो आज उस सिचुएशन में चेंज आता हुआ दिख रहा है। कोई ना कोई अचानक से आपकी लाइफ में आएगा और बोलेगा कि तुम चिंता मत करो, कुछ भी अगर बुरा होता है तो मैं हूँ। एक सांत्वना देगा आपको और एक एश्योरेंस भी देगा कि अगर कुछ बुरा होता है तो आपका साथ कोई ना कोई तो है जो आपका साथ देगा। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं अपने जॉब के कारण ट्रैवल करना पड़ सकता है। साथ ही में आज कुछ पॉजिटिव चेंज दिखा रहा है मेरे को, आपका एटीट्यूड थोड़ा पॉजिटिव हो जाएगा। अगर रिसेंटली अपनी जॉब को लेकर थोड़ी नेगेटिविटी आपके मन में आ रही थी तो आज कुछ अच्छा होता हुआ दिख रहा है, जिससे शायद आपका जो एटीट्यूड है अपने कार्य के प्रति थोड़ा पॉजिटिव हो जाए। जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए आज का दिन काफ़ी अच्छा दिख रहा है। बहुत इनर स्ट्रेंथ आपकी बहुत अच्छी रहेगी, एक अंदर से ही आत्मविश्वास रहेगा, एक तरह की डिवाइन एनर्जी आप फील करेंगे। जैसे कभी-कभी होता है हमें लगता है कि हाँ आज कुछ बुरा हो ही नहीं सकता, आज सब कुछ अच्छा ही होगा। आज आपके लिए एक वैसा ही दिन रहने वाला है। आज आपके साथ मोस्टली सारी चीज़ें अच्छे ही होने वाली है आपके बिजनेस से रिलेटेड। तो आज के दिन का फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा, भाग्य आज पूरा साथ देगा। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। मैं ये कहूँगा कि अगर रिसेंटली आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो आज थोड़ा अपने पार्टनर से बात करने की कोशिश मत कीजिए, थोड़ा अकेले टाइम स्पेंड कीजिए। उनको भी बोल दीजिए कि ठीक है भाई, थोड़ा टाइम लेते हैं और मंथन करते हैं कि क्या प्रॉब्लम आ रही है रिलेशनशिप में और क्या उस पर काम किया जा सकता है। ऐसा करेंगे तो जिन लोगों के रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ रही है उनकी प्रॉब्लम काफ़ी हद तक दूर हो सकती है। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा दिख रहा है। पिछले कुछ दिनों से अगर कुछ कन्फ्यूजन हो रही थी किसी चीज़ को लेकर या किसी प्रॉब्लम का कोई हल नहीं निकल पा रहा था, तो आज उसका हल निकलता हुआ दिख रहा है। अच्छा दिन है स्टूडेंट्स के लिए। हेल्थ के हिसाब से सांसों से संबंधित कोई प्रॉब्लम आपको आज तंग कर सकती है। लकी नंबर है आपका तीन यानी कि थ्री। लकी कलर है आपका ब्राइट रेड और भाग्य प्रतिशत है 78%। चलते हैं कैंसर यानी कि kark Rashi की तरफ। आज का दिन बहुत ज़्यादा अच्छा दिख रहा है। इच्छा प्राप्ति का दिन है, इच्छा पूर्ति का दिन है, धन भी आता हुआ दिख रहा है और बाकी कोई बहुत अच्छी न्यूज़ भी आती हुई दिख रही है आपके पास। आज के दिन का भरपूर फ़ायदा उठाइएगा। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिख रहा है।
क्रिएटिव रहेंगे, जो भी काम मिलेगा उसको बहुत अच्छी तरह से करेंगे। नाम, सम्मान, ख्याति सब मिलने के योग हैं आज। आज का दिन बहुत अच्छा है जॉब करते हैं तो। साथ ही में जो लोग नई जॉब के लिए ट्राई कर रहे थे उनको कोई बहुत ही अच्छा जॉब ऑफर आज मिल सकता है। आज के दिन का फ़ायदा ज़रूर उठाइएगा। जो लोग बिजनेस करते हैं काफ़ी बैलेंस्ड रहेगा दिन। अपने प्रोफेशनल और पर्सनल दोनों लाइफ को बैलेंस करके आगे चलेंगे। एक चीज़ कहूँगा कि अगर कोई डील फाइनलाइज नहीं हुई है, भले ही 99% तक बात बन चुकी है, लेकिन जब तक वह 100% नहीं हो जाती तब तक उसका खुलासा किसी से भी मत कीजिएगा, भले ही वो आपके कितना भी क्लोज हो। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। जो लोग रिलेशनशिप में आना चाहते हैं उनको कोई बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ आज मिल सकती है। साथ ही में वह मैरिड कपल जिनके मैरिज में पिछले कुछ दिनों से प्रॉब्लम्स आ रही थी, लेकिन प्रयास दोनों की तरफ से था, कोई ये नहीं चाहता था कि रिलेशनशिप टूट जाए, दोनों की तरफ से यह प्रयास था कि हाँ चीज़ें बन जाए, लेकिन मौका नहीं मिल रहा था। तो आज ऐसे योग बन रहे हैं कि आपको मौका भी मिलेगा। तो कहते हैं ना, मौका भी है और दस्तूर भी, वैसा ही आज टाइम होने वाला है। इस दिन का फ़ायदा उठाइएगा अगर आपको अपने रिलेशनशिप से प्रॉब्लम्स दूर करनी है तो। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। जिन स्टूडेंट्स ने, कर्क राशि वाले स्टूडेंट्स ने बहुत मेहनत की है पिछले कुछ दिनों में, उनको उस मेहनत का फल मिलने वाला है। स्टडी के हिसाब से, स्टूडेंट लाइफ के हिसाब से दिन अच्छा है। भाग्य आज आपका पूरा साथ देगा। हेल्थ के हिसाब से कफ रोग आपको तंग कर सकते हैं, खांसी जुकाम रह सकता है, थोड़े लेजी भी आप फील कर सकते हैं दिन के लेटर हाफ में। लकी नंबर है आपका नाइन, लकी कलर है ब्राइट रेड और भाग्य प्रतिशत है 85%। अब चलते हैं लियो यानी कि सिंह राशि की तरफ। काफ़ी दृढ़ रहेंगे, संकल्पित रहेंगे, जो भी सोचेंगे उसको पूर्ण रूप से पूरा करेंगे। जब तक वह काम आपका एग्जीक्यूट नहीं हो जाए तब तक प्रयास करते रहेंगे। इस हिसाब से अच्छा दिन दिख रहा है। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं उनसे कहूँगा अपने सेंसेस पर पूरा कंट्रोल रखना पड़ेगा, आज संयम रखना पड़ेगा। कोई मजाक में की हुई चीज़ भी बहुत भारी पड़ सकती है, भले ही आपके इंटेंशन बुरे ना हो लेकिन उसका अलग मतलब निकाला जा सकता है, तो अपने सेंसेस पे थोड़ा आज कंट्रोल रखिएगा।
जो लोग बिजनेस करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा दिख रहा है, स्पेशली वह लोग जिनको गवर्नमेंट की तरफ से प्रॉब्लम आ रही थी, कोई नोटिस मिल रहे थे, कहीं से कुछ परमिशन नहीं मिल रही थी, उनको कोई बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ आज मिल सकती है। लव एंड रिलेशनशिप के हिसाब से ये कहूँगा कि एक तो जो लोग रिलेशनशिप में आना चाहते थे उनको कोई बहुत पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है। साथ ही में मेंटल और इमोशनल कंपैटिबिलिटी आज कमाल की रहेगी, एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से समझेंगे। पिछले दो तीन दिनों में अगर बहुत वाद विवाद भी हो रहे थे आप दोनों के बीच में, तब भी आज बहुत अच्छा दिन जाएगा और जो भी मिसकम्युनिकेशन हो रही थी उसको दूर करने की आप दोनों कोशिश करेंगे, प्रयास करेंगे। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा दिख रहा है। अगर आपको यह लग रहा था कि आपके पास गाइडेंस नहीं है, कोई आपको गाइड नहीं कर रहा, तो आज कहीं ना कहीं से आपको गाइडेंस मिलती हुई दिख रही है। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा है। हेल्थ के हिसाब से सर में दर्द रह सकता है पूरे दिन, एंग्जाइटी के थोड़े इश्यूज रह सकते हैं, साथ ही में पीठ में अचानक से दर्द उठ सकता है। लकी नंबर है वन, लकी कलर है लाइट ब्राउन, भाग्य प्रतिशत है 76%। चलते हैं वर्गो यानी कि कन्या राशि की तरफ। आज का दिन अच्छा दिख रहा है इस हिसाब से कि अगर पिछले कुछ दिनों में बहुत ऑब्स्टेकल्स आ रहे थे आपकी लाइफ में तो बहुत हद तक दूर हो सकते हैं। साथ ही में पिछले कई दिनों से कुछ नया करने की सोच रहे थे, लेकिन या तो हिम्मत नहीं जुट रही थी या भाग्य साथ नहीं दे रहा था, लेकिन आज चीज़ें चेंज होंगी। कुछ अगर नया स्टार्ट करना चाहते थे, कुछ भी हो सकता है, अपनी दिनचर्या नए रूप से प्लान करना चाह रहे थे, कोई एक्सरसाइज करना चाह रहे थे, जिम जाना चाह रहे थे, कोई पॉजिटिव आदत स्टार्ट करना चाह रहे थे, कुछ भी नया स्टार्ट करना चाह रहे थे तो वह आज पूरी तरह से करने में या उसको स्टार्ट करने में सक्षम रहेंगे। करियर पे चलते हैं। और जो लोग जॉब करते हैं थोड़ा सा तनावपूर्ण दिन रह सकता है। शायद पिछले दो तीन दिनों में आपने अपने आप को ही एक शेल में बांध लिया है, शेल में बंद कर लिया है। खुद ही काफ़ी नेगेटिव विचार आपको आ रहे थे, सेल्फ कॉन्फिडेंस की भी थोड़ी शायद कमी हो गई है। मैं ये कहूँगा किसी ऐसे इंसान के पास जाकर अपनी प्रॉब्लम्स को डिस्कस कीजिए जिस पे आप विश्वास करते हैं, तो बहुत हद तक चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जो लोग ट्रैवल का काम करते हैं, ट्रैवल से रिलेटेड, रिलेटेड कोई भी जॉब करते हैं, उनके लिए कोई अच्छी खबर आ सकती है। जो लोग बिज़नेस करते हैं आज काफ़ी सोच विचार करेंगे अपने बिज़नेस को लेकर।
कैसे अपने बिजनेस को एक नेक्स्ट लेवल पर लेके जाएं या लेके जा सकें, उसको लेकर बहुत ही ज़्यादा प्लानिंग करेंगे, रिसर्च करेंगे। तो इस रिसर्च का कुछ ना कुछ पॉजिटिव ही इफेक्ट आपके बिजनेस पे पड़ने वाला है आने वाले टाइम में। लव एंड रिलेशनशिप के हिसाब से आज का दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। एक बहुत ही रोमांटिक टाइम आप अपने पार्टनर के साथ स्पेंड करेंगे। जिन लोगों की शादी में विघ्न आ रहे थे, बहुत हद तक अपने आप ही कुछ ऐसा होगा कि आपको आ, कुछ न्यूज़ मिलेगी कि हाँ भाई ये जो प्रॉब्लम आ रही थी वो दूर हो गई है। तो लव एंड रिलेशनशिप के लिए बहुत अच्छा दिन है। स्टूडेंट्स के लिए भी आज का दिन अच्छा दिख रहा है। भाग्य साथ देगा स्टूडेंट्स का। रिटेंशन, स्टडी में रिटेंशन बहुत अच्छी रहेगी। वह स्टूडेंट्स जो स्टडी के साथ साथ पार्ट टाइम जॉब ढूंढ रहे थे उनको कोई बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है। हेल्थ के हिसाब से सांसों से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं, चेस्ट के आसपास के एरिया से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं और थोड़ी एनर्जी लो हो सकती है दिन के लेटर हाफ में। लकी नंबर है आठ यानी कि एट। लकी कलर है आपका ब्राइट ग्रीन और भाग्य प्रतिशत है 83%। अब चलते हैं लिब्रा यानी कि tula rashi की तरफ। आज का दिन है साहसी बनने का। कुछ करेजियस या साहसी निर्णय आज आपको लेने पड़ सकते हैं। कुछ ऐसे निर्णय जो बहुत टाइम से इग्नोर कर रहे थे या जानबूझकर टाले जा रहे थे, लेकिन आज का समय है आपको कुछ ना कुछ साहसी निर्णय ज़रूर लेना पड़ेगा। ऐसा भी हो सकता है कुछ लोग आपको दबाने की कोशिश कर रहे हो पिछले कुछ दिनों से, तो उनके खिलाफ आज आपको एक स्ट्रॉन्ग स्टैंड लेना पड़ेगा, उनको दिखाना पड़ेगा कि भाई आप दबने वालों में से नहीं हैं। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं और स्पेशली जिनके पिछले कुछ दिनों से जॉब में प्रॉब्लम्स आ रही है या तो कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे हैं, प्रोडक्टिविटी जॉब पर कम हो गई है, उनसे साफ कहूँगा कि देखिए कि वह क्या चीज़ है जो आपको अपने कार्य क्षेत्र में अपनी जॉब पे अच्छी तरह से परफॉर्म करने से रोक रही है। कोई आपकी बुरी आदत हो सकती है, कोई एडिक्शन हो सकती है। तो बहुत ही जल्द आपको उस एडिक्शन को, उस बुरी आदत को छोड़ना पड़ेगा, वरना आपकी जॉब पर, आपके करियर पर बुरा असर पड़ सकता है। बिजनेस के हिसाब से बहुत अच्छा दिन नहीं दिख रहा। रिसेंटली कोई रिस्क लिया था लेकिन अब उसका नतीजा अच्छा नहीं निकल रहा। कोशिश कर रहे होंगे कि किसी तरह से इस सिचुएशन से निकल जाएं, लेकिन निकल नहीं पा रहे, जिसके कारण काफ़ी फ्रस्ट्रेट रहेंगे। अचानक से आज खर्चे भी हो सकते हैं। लव एंड रिलेशनशिप के लिए अच्छा दिन दिख रहा है, स्पेशली उन लोगों के लिए जिनका रिलेशनशिप अभी अभी स्टार्ट हुआ है या फिर जिनकी अभी अभी शादी हुई है। अभी अभी मतलब पिछले कुछ दिनों में, कुछ हफ्तों में। आज कुछ ऐसा होगा कि आपको अपने पार्टनर के बारे में आ, समझने में उनको बहुत हेल्प मिलेगी, कुछ पॉजिटिव साइड उनकी मिलेगी देखने को, जिससे आपके रिलेशनशिप में काफ़ी स्टेबिलिटी आएगी। रिलेशनशिप के हिसाब से अच्छा दिन है आज। स्टूडेंट्स से ये कहूँगा कि देखिए आज का टाइम बहुत कंपटीशन का है, तो किसी एक सोर्स से स्टडी के बारे में मत सोचिएगा। सिर्फ किताबों से या किसी कोई पुराने क्वेश्चन पेपर से या किसी और सोर्स से, सिर्फ एक चीज़ से पे डिपेंड मत कीजिएगा। अगर आने वाले समय में कोई एग्ज़ाम आ रहा है तो कुछ और सोर्सेस भी ढूंढिए अपनी नॉलेज को बढ़ाने के लिए। हेल्थ के हिसाब से थोड़ा नेगेटिव दिन हो सकता है, स्पेशली दिन के लेटर हाफ में। यदि आप पर किसी ने कोई तंत्र क्रिया की हुई है तो उसका बुरा परिणाम देखने को मिल सकता है। लकी नंबर है तीन, लकी कलर है ब्राउन और भाग्य प्रतिशत है आपका 68%। अब चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि vrishchik Rashi की तरफ। आपको सबसे पहले कहूँगा कि आज दिन की शुरुआत मेडिटेशन के साथ कीजिएगा, भले ही पाँच मिनट हो। हो सकता है रिसेंटली किसी चीज़ को लेकर बहुत तनाव ग्रसित रहे हो और नेगेटिविटी ने आपको जकड़ लिया हो, तो पाँच मिनट दस मिनट थोड़ी मेडिटेशन कीजिए, स्पिरिचुअलिटी का ध्यान या सहारा लीजिए। अगर रिलीजियस हैं तो थोड़े धार्मिक पुस्तकें भी पढ़ सकते हैं सुबह सुबह, उससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं आज का दिन बहुत अच्छा तो नहीं दिख रहा। दो चीज़ें हैं, एक तो आप ऑफिस पॉलिटिक्स का बहुत बुरी तरह से शिकार बन सकते हैं। जो स्कॉर्पियो राशि वाले होते हैं बोलने में एग्रेसिव होते हैं, इनके एक्शन में भी एग्रेशन दिख जाएगा, लेकिन दिल के यूजुअली साफ लोग होते हैं। लोगों की हेल्प करने के लिए हमेशा रेडी रहते हैं, लेकिन जो इनकी एक इमेज होती है वो बहुत ऐसे इंसान की बन जाती है कि हाँ बहुत एग्रेसिव है, बहुत गंदा बोलते हैं, और वो इमेज कभी-कभी इनको बहुत महंगी पड़ती है। तो ऐसा ही आज हो सकता है कि ऑफिस षड्यंत्र का आप शिकार बन सकते हैं। साथ ही में अगर जॉब में बहुत प्रॉब्लम आ रही थी पिछले कुछ दिनों से, बहुत तनाव वाली सिचुएशन रह रही थी, तो आप जॉब छोड़ने के बारे में भी आज बहुत स्ट्रांगली सोच सकते हैं, कोई स्ट्रांग डिसीजन भी ले सकते हैं। जो लोग बिजनेस करते हैं आज का दिन अच्छा दिख रहा है, नई पार्टनरशिप के लिए भी अच्छा दिन है। अगर अपने बिजनेस को किसी के साथ मर्ज करना चाह रहे थे तो उससे रिलेटेड भी कोई पॉजिटिव न्यूज़ मिल सकती है। लव एंड रिलेशनशिप के हिसाब से आज का दिन अच्छा दिख रहा है। जो लोग नए रिलेशनशिप में आना चाहते थे उनके लिए अच्छा दिन है। जिन लोगों के रिलेशनशिप में कुछ प्रॉब्लम आ रही थी उनसे ये कहूँगा कि पुरानी चीज़ों को याद कीजिए। ऐसा होता है कि हम जब अपने पार्टनर से जब हमारी नहीं बन रही होती है तो हमें उनके सिर्फ नेगेटिव चीज़ों पर ही उनके ध्यान जाता है। तो ऐसी सिचुएशन में आपसे मैं ये कहूँगा आज की जो आपने अच्छा टाइम उनके साथ बिताया था उसको याद कीजिए और ये सोचिए कि आप उनके साथ क्यों हैं, तो शायद आपको काफ़ी हद तक अच्छा लगेगा और जो प्रॉब्लम्स आ रही थी रिलेशनशिप में वो दूर हो जाएंगी। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा दिन है, काफ़ी क्यूरियस रहेंगे नई चीज़ें सीखने के बारे में, अपनी स्टडी में रिटेंशन बहुत अच्छा रहेगा। ओवरऑल स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा दिन है। हेल्थ के हिसाब से भी आज का दिन अच्छा दिख रहा है। आ, कमर या उसके आसपास के एरिया में अचानक से हल्का सा दर्द हो सकता है, वरना अच्छा दिन है आज का। लकी नंबर है एट, लकी कलर है आपका मैजेंटा और भाग्य प्रतिशत है 68%। चलते हैं सेजिटेरियस यानी कि धनु राशि की तरफ। अपने इनोसेंस का, अपने भोलेपन का किसी को फ़ायदा ना उठाने दें। धनु राशि वाले थोड़े उग्र होते हैं क्योंकि अग्नि तत्व की राशि होती है, लेकिन इनकी कमज़ोरी यह होती है कि जिन पे ये विश्वास करते हैं, जिनको यह प्यार करते हैं, उनकी बुरी आदतों को भी नज़रअंदाज कर देते हैं, जिसके कारण बहुत तकलीफ़ में पड़ते हैं। तो अपने भोलेपन का आज किसी को फ़ायदा मत उठाने दें। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिन है आज। धन लाभ होता हुआ दिख रहा है, मान सम्मान प्राप्त हो सकता है। बैंकिंग से रिलेटेड कोई काम करते हैं, कंसल्टेशन से रिलेटेड कोई काम करते हैं, तो आज का दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। जॉब के हिसाब से तो बहुत अच्छा दिन है, बिजनेस के हिसाब से भी बहुत अच्छा दिन है। पिछले कुछ दिनों में कुछ कार्य किया था, कुछ बहुत अच्छा प्रयास किया था, तो उसका आज रिजल्ट मिल सकता है। इमेजिनेशन बहुत अच्छी रहेगी आपकी, काफ़ी इमेजिनेटिव रहेंगे। साथ ही में दूसरों की हेल्प करने के बारे में भी आप सोचेंगे सोचेंगे कि हाँ भाई मुझे प्रॉफिट हुआ है तो थोड़ा डोनेशन भी मैं कर दूं। ऐसा ज़रूर कीजिएगा, अगर आपको प्रॉफिट हुआ है रिसेंटली तो आज कुछ डोनेट ज़रूर कीजिएगा।
लव एंड रिलेशनशिप के हिसाब से बहुत अच्छा दिन तो नहीं दिख रहा। हो सकता है पिछले कुछ टाइम से, कुछ दिनों से आप अपने आप को दबाए जा रहे हो। आपको पता है कि गलती क्या है, शायद आपकी गलती नहीं है रिलेशनशिप में, आपके पार्टनर की गलती है, लेकिन आप उनको पॉइंट आउट नहीं कर रहे क्योंकि आपको लगता है कि आपने अगर उनको बताया तो शायद वह बुरा मान जाएंगे और रिलेशनशिप पर बुरा असर पड़ेगा। यह सोच सोच कर आप रुक जाते हैं। तो मैं कहूँगा कि आज का दिन है, उनको ये बताइए कि भैया ये गलती आपसे हो रही है, मैं गलत नहीं हूँ, आप भी गलत हैं। क्योंकि अगर आपने आज नहीं बताया तो ये चीज़ बढ़ती जाएगी और अल्टीमेटली रिलेशनशिप पर नेगेटिव असर ही डालेगी। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा दिख रहा है, काफ़ी कॉन्फिडेंट रहेंगे। एक चीज़ कहूँगा कि इंडिविजुअलिटी अपनी तलाश कीजिए, दूसरों की बातों में आज मत आना, अपना एक तरीका ढूंढिए आज स्टडी का। हेल्थ के हिसाब से चेस्ट से संबंधित कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, सांसों से रिलेटेड कोई आपको ऑलरेडी प्रॉब्लम है तो काफ़ी ध्यान दीजिएगा। लकी नंबर है एक यानी कि वन, लकी कलर है आपका वाइट और भाग्य प्रतिशत है 85%। चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर राशि की तरफ। आज छोटी मोटी यात्रा के योग बन रहे हैं, काफ़ी सेल्फ मोटिवेटेड रहेंगे। कुछ भी करने के लिए आपको कहीं बाहर से इंस्पिरेशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आज खुद ही आपका मोटिवेशन लेवल बहुत अच्छा रहेगा, बहुत हाई रहेगा। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, आज कितना भी बर्डन आ जाए काम का, कितना भी कॉम्प्लिकेटेड काम आ जाए, बहुत कामली यानी कि बहुत शांत रह के आप सारा काम करेंगे और अच्छा रिजल्ट ही देंगे। जो लोग कस्टमर से रिलेटेड कोई काम करते हैं, जहाँ पे उनको कस्टमर्स का या कस्टमर से डील करना पड़ता है, आ, उनके लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। आ, कुछ ऐसा आप कर सकते हैं जिसके कारण आपको एप्रिसिएशन मिलेगा। जो लोग बिजनेस करते हैं काफ़ी बोल्ड रहेंगे, आप में एनर्जी काफ़ी हाई रहेगी, लेकिन अगर इम्पेशेंट हुए, जल्दबाजी में कुछ किया तो बहुत महंगा पड़ सकता है। साहस अपनी जगह है, बेवकूफ़ी अलग चीज़ होती है, इम्पेशेंस अलग चीज़ होती है। साहस दिखाने का दिन है, लेकिन साहस भी बहुत तोल मोल कर दिखाना चाहिए, स्पेशली जब बिजनेस करते हो तो। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। आ, अच्छा दिन है आज का, लेकिन आ, उन यंगस्टर्स से, उन टीनेजर्स से ये कहूँगा जो डेटिंग ऐप्स का बहुत यूज़ करते हैं कि किसी भी अनजान व्यक्ति से मिलने का प्लान आज मत बनाएं, वरना बहुत भारी पड़ सकता है। लेकिन ओवरऑल रिलेशनशिप के हिसाब से आज का दिन अच्छा है। स्टूडेंट्स से ये कहूँगा कि रिसेंटली हो सकता है पढ़ाई में डिवोशन कम हो गई हो, तो आज का दिन है अपनी पढ़ाई को दोबारा पटरी पर लाने का, वरना चीज़ हाथ से यानी कि स्टडी हाथ से निकलने में देर नहीं लगेगी। हेल्थ आज आपकी काफ़ी अच्छी दिख रही है। रिसेंटली अगर कोई हेल्थ इशू आया था तो उससे बहुत हद तक उबर जाएंगे। लकी नंबर है पाँच यानी कि फाइव। लकी कलर है डार्क ग्रीन। भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी नाइन परसेंट। अब चलते हैं कुंभ यानी कि एक्वेरियस राशि की तरफ। आज का दिन काफ़ी रिलैक्स्ड रहने का दिल करेगा आपका। ज़्यादा काम करने का दिल नहीं करेगा, ज़्यादा प्रयास करने का दिल नहीं करेगा। सुबह सुबह एक दिल यह भी करेगा कि शायद आज छुट्टी ही ले लें तो अच्छा रहेगा। छुट्टी लेने के लिए काफ़ी प्रयास भी आप करेंगे। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं, हो सकता है उनको आज कुछ ऐसा कार्य मिले जो उनके पोर्टफोलियो से एकदम अलग है, उनका जो काम है उससे एकदम अलग है। शुरू में आपको लगे कि ये गलत है या आपको ये नहीं करना चाहिए, लेकिन मैं ये कहूँगा अगर ऐसा कुछ मिलता है, अगर ऐसा कुछ चांस बनता है तो जो भी आपको कार्य मिलता है उसको स्वीकार कीजिए और दृढ़ता से कीजिए, क्योंकि उसका एक लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट आपके करियर पे बहुत अच्छा पड़ेगा। जो लोग बिज़नेस करते हैं, आज अपने बिज़नेस के फ्यूचर के बारे में काफ़ी सोचेंगे, रिसर्च करेंगे काफ़ी उसके बारे में कि कैसे उसको और अच्छा किए जाए। लेकिन अगर कुछ चीज़ की वेट कर रहे हैं, किसी डील की वेट कर रहे हैं, पैसा आने की वेट कर रहे हैं, तो थोड़ा डिले और होगा जो थोड़ा आपको फ्रस्ट्रेट कर सकता है। लव एंड रिलेशनशिप पे चलते हैं। एक पूर्णता का भाव आएगा आपके रिलेशनशिप में। आज आपको एक यकीन हो जाएगा कि हाँ, आपके पार्टनर भी आपको उतना ही पसंद करते हैं, उतना ही प्यार करते हैं जितना आप करते हैं। और ये सिर्फ सोचने में नहीं होगा, उनके एक्शंस में भी ये दिखेगा। वो यह आपको महसूस कराएंगे कि आप अकेले नहीं हैं, वह आपके साथ जीवन के हर स्टेप पर वो आपके साथ खड़े मिलेंगे। तो रिलेशनशिप के हिसाब से आज का दिन अच्छा है। स्टूडेंट्स से ये कहूँगा कि अपने आप में आपको ओवर कॉन्फिडेंट को जगह नहीं, ओवर कॉन्फिडेंस को जगह नहीं देनी। बहुत हद तक संभव है कि आप रिसेंटली थोड़े ओवर कॉन्फिडेंट हो गए हों, तो थोड़ा अपना ओवर कॉन्फिडेंस को कम करने की कोशिश कीजिए। कॉन्फिडेंस और ओवर कॉन्फिडेंस में एक बहुत ही थिन लाइन होती है और कई बार हम उस थिन लाइन को क्रॉस कर जाते हैं और एक नेगेटिव इम्पैक्ट झेलते हैं। तो वही स्टूडेंट से कहूँगा कि ओवर कॉन्फिडेंट मत बनिएगा। हेल्थ के हिसाब से गले से संबंधित रोग तंग कर सकते हैं। गले के आसपास का जो एरिया है, गर्दन आदि, उसमें भी थोड़ा दर्द रह सकता है। लकी नंबर है वन, लकी कलर है डार्क ब्लू और भाग्य प्रतिशत है सेवेंटी सेवन परसेंट। अब चलते हैं पाइसेस यानी कि Meen Rashi की तरफ। आपसे ये कहूँगा कि अपने कंसंट्रेशन लेवल को थोड़ा बढ़ाने की ज़रूरत है।
पिछले दो तीन दिनों से, चार पाँच दिनों से बहुत चीज़ें दिमाग में आ रही हैं, फोकस एकदम छिन्न भिन्न हो गया है, कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे, बहुत कुछ करना चाहते हैं लेकिन कर कुछ नहीं पा रहे। मैं पहले भी बता चुका हूँ, मीन राशि के जातक बहुत इमेजिनेटिव होते हैं, कॉन्फिडेंस का लेकिन कमी होता है। तो वैसा ही रिसेंटली भी आपके साथ हो रहा होगा, बहुत सारे थॉट्स आ रहे होंगे लेकिन एक चीज़ पर फोकस नहीं कर पा रहे होंगे, सोच तो बहुत कुछ रहे होंगे लेकिन कर कुछ नहीं पा रहे होंगे प्रैक्टिकल लेवल पर। तो ये कहूँगा थोड़ा मेडिटेट कीजिए और कंसंट्रेशन लेवल बढ़ाने का कोशिश कीजिए, जिससे एक क्लैरिटी मिल जाएगी आपको कि हाँ भाई किस चीज़ को इस समय प्रायोरिटी दें। करियर पे चलते हैं। जो लोग जॉब करते हैं उनको सावधान करना चाहूँगा कि आज कुछ ऐसा हो सकता है आपके द्वारा भी कि आपसे कोई गलती हो जाए जिसके कारण आपके जो आपने एक छवि बना रखी है अच्छी अपने कार्य क्षेत्र में, उस पर दाग लग सकता है, वो छवि जो है आपकी बिगड़ सकती है। साथ ही में हो सकता है कोई जानबूझकर आपके साथ ऐसा करे आपके पीठ पीछे, जिससे जो आपकी गुडविल बनी हुई है अपने कार्य क्षेत्र में उस पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़े। तो थोड़ा ध्यान से रहें। जो लोग बिजनेस करते हैं पूरी अथॉरिटी रहेगी, लोगों की हेल्प करने के लिए भी रेडी रहेंगे, लेकिन थोड़ा सा अपने आप को अलोन या अकेला फील करेंगे। लव एंड रिलेशनशिप के हिसाब से आज का दिन बहुत अच्छा है। जो लोग नए रिलेशनशिप में बहुत टाइम से आना चाह रहे थे लेकिन बात बन ही नहीं पा रही थी, बहुत संभावना है कि आज आपका नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है या उससे रिलेटेड कोई बहुत पॉजिटिव न्यूज़ आ सकती है। जो लोग ऑलरेडी लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में हैं, मैरिड हैं, उनके लिए भी आज का टाइम बहुत अच्छा, बहुत पॉजिटिव रहने वाला है। स्टूडेंट्स के लिए भी आज का दिन अच्छा है। पिछले कुछ दिनों में जो प्रॉब्लम्स आ रही थी, जिनका कोई हल मिल ही नहीं रहा था, सॉल्यूशन मिल ही नहीं रहा था, वो चीज़ें आज सॉल्व होती हुई दिख रही है। हेल्थ के हिसाब से आँखों से रिलेटेड प्रॉब्लम काफ़ी तंग कर सकती है, आँखों पे काफ़ी स्ट्रेस भी पड़ सकता है। रिसेंटली हो सकता है बहुत ऐसा काम किया हो जिसमें आँखों का बहुत प्रयोग होता है, कंप्यूटर पे, लैपटॉप पे, तो उसके कारण आँखें काफ़ी स्ट्रेस्ड आउट हो सकती हैं और उसमें काफ़ी दर्द आपको हो सकता है। लकी नंबर है वन, लकी कलर है डार्क ग्रीन और भाग्य प्रतिशत है आपका 72%। आज का उपाय आपके लिए है कि कार्तिक जी का शिव मंदिर में जाकर, शिवालय में जाकर दूध से अभिषेक करें और उनको किसी भी ऋतु फल का भोग लगाइए। अगर नहीं जा सकते तो सुबह-सुबह घर में बैठ के ही कार्तिक जी का ध्यान लगाइए और उनको किसी भी ऋतु फल का भोग लगाइए। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगी। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।